नमस्कार दोस्तों, Junglee ayurveda tips channel में आपका स्वागत करते हैं। आज हम आपको एक ऐसी जड़ी बूटी, जंगली जड़ी बूटी जो आदिवासियों की मनपसंद साग है, जिसको बोलते हैं चाकोड़ साग। जी हाँ दोस्तों, आज इस चाकोड़ साग के इतने सारे बेहतरीन फायदे आपको बताने जा रहे हैं, जो स्किन डिजीज हो गया, ब्लड को साफ करना। दोस्तों इसको चक्रमर्द भी बोलते हैं और कई तरह के इसके लैटिन नाम भी हैं, जैसे कि इसको जो है हिंदी में पवाड़, चक्रवाड़ है ना, मराठी में टकला, ऐसे अंग्रेजी में रिंग वार्म प्लांट, ऐसे कई रासायनिक संगठन से ये एक शानदार औषधि है। भाई ये साग जो दिखाने जा रहे हैं आदिवासियों का ये फेवरेट साग है, क्योंकि इसको खाने से शुगर नहीं होता है, स्किन डिजीज नहीं होता है, पेट हमेशा साफ रहता है। इससे क्या होता है, पेट सफा तो बीमारी दफा। इससे लंबे उम्र की जो है जीने की कल्पना कर सकते हैं। जंगल झाड़ों में ये साग फेवरेट साग है, जो आप इसके बारे जानिए कि इसका फ़ायदा क्या क्या है। तो आपको लेके चलते हैं। ये चाकोड़ साग आप देख पा रहे हैं, हम सामने दिखाते हैं आपको, वीडियो के साथ बने रहें और आपको हम एक एक करके बताते हैं। इनको सुखा करके जो है ना इसका शानदार सब्जी बनता है। जी हाँ दोस्तों, आप जो आप खाना बनाते हैं ना, उसमें जो आपके माड़ जिसको बोलते हैं निकलते हैं ना, उस माड़ से जो सूप बनता है, सूप, उसी सूप पे जो माड़ होता है उसको सुखा करके ये साग को जो है मिक्स कर देते हैं और आपका लहसुन प्याज डाल करके। तो ये जो देख रहे हैं, ये जो आई साग है, इसको सुखा करके पूरा तैयार करते हैं और उसके बाद में उसमें लहसुन प्याज डाल करके एक शानदार सब्जी तैयार हो जाता है और ये खाने में इतना स्वादिष्ट व्यंजन लगता है। नेक्स्ट वीडियो आपको हम दिखाएंगे इसको बनाते हुए, साग को कैसे बनाते हैं। जी हाँ दोस्तों, इसको खा लीजिएगा तो पेट तो ज़िंदगी भर साफ रहेगा, गैस का नामो निशान मिट जाएगा, खाते ही आपके गैस जो है छू मंतर हो जाएगा। इतना शानदार ये चाकोड़ साग है। इसकी विशेषता आपको हम बताते हैं, इसका विशेषता क्या है, तो देखते रहिए वीडियो पे, एक एक करके इसके बारे में बताते हैं। छोड़ना मत इसको, घास फूस समझ के उखाड़ना मत, क्योंकि हम लोग यही गलती करते हैं, इसको घास फूस समझ के जो चाकोड़ चाकोड़ बोलते हैं, लेकिन इसका बीज, पत्ता, फल, जड़ सब काम आता है। तो आपको देखते रहिए इस वीडियो पे, आपको हम बताते हैं। जी हाँ दोस्तों, चाकोड़ साग यानी चक्रमर्द, ये बहुत ही हृदय के लिए हितकारी, शीतल और पीतवात है। ये कफ को जड़ से मिटा देता है, श्वास जो दिक्कत होती है इनको भी ख़त्म करता है। कोढ़ बीमारी जैसे खजला, खुजली, दाद जिसमें कृमि होता है, इन सबको नष्ट कर देता है। जी हाँ दोस्तों, इसमें फल जो होता है, ये जो फल है इसके बीज में जो बहुत गर्मी होता है, ये चरपरा टाइप का है, इसलिए कोढ़ हो गया, खुजली हो गया, दाद हो गया, दिनाई हो गया, वीत हो गया, गुलमी हो गया, खांसी हो गया, कृमि हो गया, श्वास सभी बीमारियों में ये ज़बरदस्त काम करता है। उससे भी ज़बरदस्त आपको मधुमेह यानी शुगर, ये बहुत ही रामबाण इलाज है। इनके पवाड़ मतलब ये चाकोड़ के जो जड़ होते हैं उसको 10 ग्राम लेकर 400 ग्राम पानी में इसको रात में भिंगा के रख दें और फिर वो जो पानी है उस पानी का यानी क्वाथ को आप जो है सुबह सुबह रोज़ पिएं। आपको इतना ज़बरदस्त शुगर आपको काम करेगा। शुगर एकदम अगर ऐसे तीन चार महीना तक यूज करेंगे तो शुगर आपको नॉर्मल हो जाएगा। खांसी में इसका एक दो बीज को चूरन बना के यानी आप पीस के गर्म जल के साथ इसका सेवन करिए, देखिए खांसी बंद हो जाएगा। आपके पास में स्त्री संबंधित जो रोग होता है सफ़ेद परदर जिसको बोलते हैं, इसको पाँच से दस ग्राम है ना, इसके जड़ों को है ना चावल के साथ जो पानी धोते हैं ना माड़, उसके साथ पीस कर छान कर उसको स्त्रियों को पिलाएं, है ना। इतना ज़बरदस्त सफ़ेद परदर में काम आता है ना कि आप बोलिए मत। जी हाँ दोस्तों, अब चलते हैं ऐसी बीमारी जो पूरा भारतवर्ष में हर जगह आज फैलते जा रहा है, चर्म रोग, खजला, खुजली, दिनाई। जी हाँ दोस्तों, इसका वजह हमारा खान पान अलग तरीके से हो चुका है। आज हम टॉयलेट सोप जैसे खतरनाक चीज़ों का इस्तेमाल करते हैं, स्किन में तरह तरह के केमिकल का प्रयोग होते जा रहा है जिसके चलते आज हो रहा है। तो इसके लिए परहेज कंपलसरी है, जो बताने जा रहे हैं उसमें हंड्रेड परसेंट काम करेगा। लेकिन आपको अचार जैसे खट्टा, टमाटर, आपको केला और मांस, मछली, अंडा और दूध का चाय का सेवन वर्जित है। और आप जो नुस्खा बताने जा रहे हैं इसको करके देखिए, अगर ठीक ना हुआ तो आप जरूर संपर्क करें। होती है तो इसको आप क्या करें, एक किलोग्राम बीज को चूरन बना करके खूब महीन पीस करके एकदम चिकने तरीके से मिट्टी के बर्तन में पाँच किलो मट्ठे में मिलाकर मुंह बंद करके जमीन में गाड़ दें और छः दिन बाद निकाल कर खाज खुजली जहाँ पे है वहाँ से मलिए, उसको एकदम रगड़िए। तीन दिन में, सिर्फ तीन दिन में काज खुजली दिनाई सब जड़ से खत्म हो जाएगा। जी हाँ दोस्तों, और इससे भी ठीक ना हुआ तो अभी जो नुस्खा बताने जा रहे हैं ना, कितना भी पुराना दांत दिनाई खजला खुजली है, ये हंड्रेड परसेंट ये नुस्खा काम करेगा। आपको करना क्या है, इसके बीज को छा सुखा लेना है, फिर इसको सात दिन तक गाय के पेशाब यानी गोमूत्र में इसको डुबा के रखना है, फिर उसको सुखाकर पाउडर बना लेना है। फिर इस पाउडर को आपको ये जो अमरबेल है इसके साथ पीस करके रोज है ना, थोड़ा एक चम्मच गाय के पेशाब के साथ रोज, जी हाँ दोस्तों, सुबह सुबह आप इसको लगातार 21 दिन सेवन करें। और बहुत ज़्यादा दिक्कत है तो आप जो है इसको तीन महीना सेवन कर लें, पूरे शरीर का डिटॉक्स हो जाएगा। पूरे शरीर की जितनी चर्म रोग, खाज, खजला, खुजली, अगर आपकी कैंसर जैसी बीमारी से भी जूझ रहे हैं ना, खत्म कर देगा। आपके शरीर के अंदर की पूरी ग्लेजिंग और चमक आ जाएगा, आपको नया जीवन मिल जाएगा। सिर्फ रोज आप इसको यूज करें 3 महीना तक, और जब भी यूज करेंगे आप ताज़ा गोमूत्र को गर्म करके 1 चम्मच उस दवा में मिला के सेवन करें। जी हाँ दोस्तों, अगर आप जी हाँ दोस्तों, अगर काम ना किया ना तो जरूर फोन कीजिएगा, डिस्क्रिप्शन में मेरा नंबर है, क्योंकि ये मेरा प्रैक्टिकल है। कैसा भी खतरनाक खजला खुजली पे ये काम करता है। और इसके साथ जो लोग इसको खाते पीते हैं ना, उनको पेट गैस तो होता ही नहीं है, छू मंतर खाते ही आपको रिजल्ट मिल जाएगा। इसलिए ये जो है ना, मैं खुद खा के देखा हूँ प्रैक्टिकली। इसको बनाते कैसे हैं, ये जो साग है ना, इसको देखिए इस तरह से सुखा लेते हैं, फिर इसको सुखाने के बाद इसको पूरा पाउडर जैसा बना देते हैं। और जो खाना बनाते हैं ना, उसका जो मार निकलता है उसमें प्याज वगैरह डाल करके उसको बिल्कुल उसको तैयार कर देते हैं, डाल के फिर वो एकदम सुरवा की तरह बन जाता है। इतना शानदार सब्जी, जी हाँ दोस्तों, इतना शानदार व्यंजन तैयार होता है, मज़ा आ जाएगा। पेट खाते ही डिटॉक्स हो जाएगा, शुगर बीपी नॉर्मल हो जाएगा। आप खा के देखिए, और खाए हैं तो आप नीचे ज़रूर कमेंट में लिखिए, और अगर आपको नहीं समझ में आ रहा है तो भी ज़रूर लिखिए। ये वीडियो कैसा लगा आप ज़रूर बताइए, ताकि हम ऐसे वीडियो और रोचक ज़रूर बनाएं। और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए तो जल्द से जल्द सब्सक्राइब और लाइक्स कर दें। Thank you, super Alex.